Hello everyone, welcome back to knowledge review classes. आज हम बात करने वाले हैं CTET December 2023 का सिलेबस, जो आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा है। मैं हूं आपका दोस्त अनुराग। आज हम डिटेल से देखेंगे कि जो सीटेट का एग्ज़ाम होने वाला है उसका सिलेबस क्या होगा। देखिए, एग्ज़ाम पैटर्न की अगर मैं बात करूं तो एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में मैंने ऑलरेडी चैनल पर बता दिया है, प्लेलिस्ट पे आप देख सकते हैं, सीटेट 2023-24 के नाम से प्लेलिस्ट बनी होगी, ठीक है, वहाँ पर आप देख लेंगे। हाँ, हालांकि मैं इसमें सारे डाउट्स भी ले लूँगा आपके, जो जो डाउट्स आ रहे थे बच्चों के, तो इसमें एक क्लियर कर दूंगा। देखिए, अगर आप पेपर वन टू अप्लाई करना चाहते हैं, देखिए सबसे पहले क्या बता दूं कि सीटेट पेपर दो होते हैं, पेपर वन पेपर टू। अब सबसे पहले ये भी जान लीजिए, पेपर वन के बारे में मैंने बताया था कि एक से पाँच तक पेपर वन के लिए होता है और पेपर टू छः से लेके आठ तक, छः से लेके आठ तक के स्टूडेंट को पढ़ाने के लिए, और इसको बोलते हैं जूनियर, एक सौ पाँच को बोलते हैं प्राइमरी, ठीक है। तो अब हम सबसे पहले डिस्कस करने वाले हैं पेपर वन, यानी क्लास एक से पाँच, यानी प्राइमरी स्टेज के बारे में। सबसे पहले आएगा सीडीपी। सीडीपी का मतलब क्या है, सबसे पहले ये जानिए, सीडीपी कहते किसको हैं। देखिए, आपको सीडीपी अगर मैं बोलूँ, सीडीपी होता क्या है वो जानिए। सीडीपी का मतलब है चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी, यानी बाल विकास तथा शिक्षा शास्त्र बोलते हैं। अब बाल विकास मतलब बच्चों में जो विकास होता है, विकास कैसे होता है, सामाजिक, आध्यात्मिक जो भी विकास उसके बारे में बताना है, और बच्चों को कैसे पढ़ाया जाए, ठीक है, पढ़ाने की टेक्निक ही शिक्षा शास्त्र कहलाती है। अब आपको मैं बता दूं सीडीपी के बारे में। सीडीपी में दो पार्ट दे, अगर ये तीस देख रहे हैं यहाँ पर, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर तीस क्वेश्चन आएंगे तीस मार्क्स के, तो जिसमें से पंद्रह जो क्वेश्चन होंगे आपके कंटेंट होंगे। कंटेंट का मतलब समझ रहे हैं, टू द पॉइंट होंगे, और जो बाकी जो पंद्रह इसमें से बचेंगे, पंद्रह वो आपका पेडागोजी होगा। इसमें देखिए पंद्रह आपके कंटेंट होंगे और पंद्रह ही आपके पेडागोजी होंगे सीडीपी का, याद रखिएगा। ऐसे इसका हर चीज़ में डिफाइन होता है, डिवाइडेड होता है। सबसे पहले मैं बताऊंगा, अगर सीडीपी अगर प्राइमरी स्कूल के बच्चों के लिए देखा जाए, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, आपके पास ये सिलेबस आपके सामने दिख रहा है बहुत अच्छे से। तो यहाँ पर देखिए क्या दिख रहा है, concept of development its relation with learning, ठीक है, आ, विकास के बारे में बताना है उससे संबंधित, या principle of development of children, यानी बच्चों के विकास में क्या सिद्धांत है, जैसे वाइगोत्स्की का सिद्धांत हुआ, ठीक है, जीन पियाजे ने क्या बोला था, जीन पियाजे का सिद्धांत क्या था, ठीक है, कोहलबर्ग का सिद्धांत क्या है, ये सब सिद्धांत ये भी पढ़ेंगे उसमें। आ, सामाजिक, आ, सामाजिक और सामाजिक का जो प्रभाव है बच्चों पर क्या पड़ता है, जैसे सामाजिक में क्या आ जाता है, जैसे आ जाएगा अध्यापक आ गए, पेरेंट्स आ गए, ठीक, आसपास के रिलेटिव आ गए, इसका क्या बच्चों पर प्रभाव पड़ता है। देखिए यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, पियाजे हुआ, कोहलबर्ग हुआ, वाइगोत्स्की हुआ, इनके बारे में हम अच्छे से डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये जो टॉपिक्स हैं ये आपका सिलेबस है, इनके बारे में पढ़ेंगे तभी आपको अच्छा से एग्ज़ाम क्वालिफाई कर पाएंगे। क्योंकि जिस हिसाब से अगर प्रीवियस पेपर देखा जाए, जुलाई का जो सीटेट था उसका जो लेवल था क्वेश्चन पूछने का काफ़ी डीप में था। तो अब पढ़ने की ज़रूरत है अच्छे से डिटेल से। चलिए आगे बढ़ते हैं। Critical perspective of construction of intelligence, मतलब आपकी जो बुद्धिमत्ता है उसके बारे में भी पूछा जाएगा। मल्टी डायमेंशन, ठीक है, मल्टी डायमेंशनल इंटेलिजेंस यानी आपकी जो बुद्धिमत्ता है और विभिन्न दिशा में कैसी है वो इसके बारे में भी पढ़ेंगे। भाषा और विचार भी पढ़ा जाएगा, जिसको बोलते हैं इंग्लिश में लैंग्वेज एंड थॉट्स, ठीक है। जेंडर के बारे में पूछेंगे, मतलब कि जो लिंग है, मतलब पुरुष स्त्री, इसमें जो इन पहले के ज़माने में क्या होता था, जो भेदभाव होते थे, इससे रिलेटेड संबंधित चीज़ें हैं जिसको क्वेश्चन में पूछा जाएगा। जैसे देखिए आपको मैं बता दूं, डिस्क्रिमिनेशन बोलते हैं भेदभाव, मतलब होता है कि जैसे पहले क्या होता था, लड़की थी तो लोग बोलते थे कि पढ़ने नहीं देना चाहिए, पढ़ने का कोई मतलब नहीं, काम तो पुरुष करते हैं, औरतें कहाँ करते हैं, औरतें तो घर की काम करती हैं। ये जो ऑर्थोडॉक्स था, रूढ़िवादी चीज़ें, ये चीज़ों के बारे में पूछा जाएगा और आज से रिलेट करके पूछा जाएगा, ठीक है, समझ गए आप। आगे चलते हैं। देखिए ये है आपका सिलेबस जो आपके सामने है। अब देखिए, अब इसमें कुछ कॉन्सेप्टुअल भी हैं, जैसे पांच क्वेश्चन इसमें ये भी आएगा डायरेक्ट पांच क्वेश्चन। देखिए स्पेशल नीड्स चिल्ड्रन के लिए अगर आप पढ़ाना चाहते हो उसके लिए क्या चीज़ें व्यवस्था कर सकते हैं अगर वो बच्चे स्पेशली स्पेशल चाइल्ड है, मतलब उनको स्पेशल रूप से आ, कोई डिफेक्ट है, उनके लिए भी कुछ चीज़ें होनी चाहिए पढ़ाने के लिए, आवश्यकता क्या होगी पढ़ाने के लिए, वो उससे भी क्वेश्चन आएंगे पाँच, ठीक है। और उसके बाद दस क्वेश्चन आपके आएंगे किससे, लर्निंग और पेडागोजी से। ये सिर्फ मोटिवेशन हुआ, कॉग्निशन हुआ, मतलब संज्ञानात्मक हुआ, इमोशनल हुआ, ये सब चीज़ें, ठीक है। अब इसी के बाद अगर लैंग्वेज वन की मैं बात करूँ, देखिए लैंग्वेज वन आपको मैंने बता, सीडीपी के बारे में मैंने सीधे बता दिया, सीधे समझिए तीस क्वेश्चन आएंगे। तीस क्वेश्चन में भी पंद्रह आपके कंटेंट होंगे, पंद्रह ही आपके पेडोगोजी होगी, ठीक। अब इसके बाद आता है लैंग्वेज वन जो यहाँ पर लिखा हुआ है। लैंग्वेज वन में आप कुछ भी ले सकते हैं जो आप जिस लैंग्वेज में कंफर्टेबल हैं, जिसके बारे में अच्छे से जानते हैं, ठीक है। मान लेते हैं, लेट्स मानते हैं कि कोई बंदा है, मान लेता हूँ मैं ही हूँ, तो अगर मुझे लेना हो तो मैं हिंदी लैंग्वेज लूँगा, क्योंकि हिंदी मेरे लिए कंफर्टेबल है और ईजिली। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इसमें क्या होता है, पैसेज दिया होता है, गद्यांश दिया होता है, जिसको पढ़कर आपको आंसर देना होता है, ठीक है। तो इसमें भी पंद्रह क्वेश्चन होते हैं, जो कंटेंट्स मतलब जो गद्यांश होंगे, पंद्रह आपकी पेडोगोजी होगी, ठीक है, यानी तीस नंबर। अब इसी तरह लैंग्वेज टू में आप क्या लेंगे, लैंग्वेज टू में देखिए बहुत सारे लैंग्वेज, जैसे उर्दू हो गया, बंगाली हो गया, ठीक है, संस्कृत हो गया, इनमें से कोई भी लैंग्वेज आप ले सकते हैं। तो हम सेकेंड लैंग्वेज मान लेते हैं, हम इंग्लिश लेते हैं, तो इंग्लिश का पैराग्राफ आ जाएगा जिसके बारे में पढ़कर उसके बारे में कंप्रिहेंशन दे देगा, उसको पढ़ने के बाद सॉल्व करना। कुछ ग्रामर के जो बेसिक चीज़ होते हैं जो पूछते हैं, जो हर बच्चा जानता है, अगर आप नहीं भी पढ़ेंगे तब भी सॉल्व कर ले जाएंगे पंद्रह क्वेश्चन। फिर पंद्रह आपके पेडोगोजी आएगी, पेडोगोजी ही सबसे महत्वपूर्ण होती है। कंटेंट के तो बच्चे कर लेते हैं, लेकिन जब पेडागोजी की बात आती है यानी शिक्षा शास्त्र की बात आती है तो बच्चे उसमें स्कोर नहीं कर पाते। उसका रीज़न क्या है कि प्रेजेंस ऑफ माइंड, क्योंकि आप चीज़ों को जब किए रहेंगे तभी सब सोच सकते हैं। और सीटेट का मतलब है सही तरीके से सोचना। अगर आपकी सोच सही डायरेक्शन में है, आप सोच सही रहे हैं, तो आप इस एग्ज़ाम को आसानी से क्लियर कर लेंगे, क्योंकि इसमें पॉजिटिविटी, ठीक है। अगर मैं 2022 पेपर की मैं बात करूं तो उसमें क्या था बच्चों, एग्जैक्ट जो लोग पॉजिटिव थॉट था, जिसके पास पॉजिटिव थॉट था, उसका इम्प्लीमेंट करके ये लोग जो वो पेडागोजी के क्वेश्चन है उसको सॉल्व किए, जिससे अच्छा स्कोर कर पाएँ, ठीक है। अगर मैं आ, कई स्टूडेंट की बात करूं, जिसने अगर सीडीपी की मैं बात करूं, सीडीपी में उसके कम से कम बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो मेरे जिनके 25 प्लस मार्क्स सीडीपी में आए हैं। क्यों? क्योंकि पॉजिटिवनेस और जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को रिवाइज करने के बाद, ठीक है। आगे मैं बताऊंगा डिस्कस। आइए अब आते हैं मैथ के सिलेबस के बारे में। लैंग्वेज 1 और 2 हो गया, अब आते हैं मैथ के सिलेबस। देखिए सबसे पहले मैं बता दूं, अगर आप मैथ का है तो मैथ ले सकते हैं, ठीक है। देखिए जैसे हुआ ज्योमेट्री हुआ, शेप हुआ, सो नंबर सिस्टम हुआ, डिवीज़न हुआ, मेजरमेंट हुआ, टाइम हुआ, ये सब चीज़ें आएंगी जिसमें 15 आपके कंटेंट होंगे। यहाँ पे लिखा है ना कंटेंट, कंटेंट का मतलब क्या, टू द पॉइंट्स नंबर दे देगा, पूछेगा। बाकी जो 15 होंगे आपके पेडागोजी होंगे। पेडागोजी का मतलब कि बच्चों को पढ़ाने का तरीका, ठीक है, और कैसे प्रॉब्लम सॉल्व करोगे मैथ के, डायगोनल क्या हो, आप कुछ चीज़ें को होती है एरर एंड एनालिसिस, मतलब किसी चीज़ को आप ट्राई करेंगे उसके बाद उसका विश्लेषण करेंगे, ठीक, ये सब चीज़ें हैं। उसके बाद आता है इन्वायरमेंट्स। अब ध्यान दीजिए इन्वायरमेंट्स में भी कंटेंट होते हैं, 15 क्वेश्चन होंगे, 15 पेडागोजी होगी। इन्वायरमेंट्स में क्या क्या आते हैं सिलेबस में आपके सामने दिख रहा है, ध्यान से देखिए। फैमिली फ्रेंड्स हुआ, रिलेशनशिप हुआ, वर्क प्ले हुआ, फूड हुआ, शेल्टर हुआ, वाटर हुआ, ट्रेवल हुआ, थिंग्स we do, जो चीज़ें हम कर रहे हैं, जो हम चीज़ बनाएं वो करें, ठीक। अब पेडागोजी में इशू क्या आ गया, देखिए pedagogy concept scope of EVS, मतलब जो इन्वायरमेंट या पर्यावरण का इस, आ, इसका प्रसार क्या है, मतलब आगे इसका यूज क्या हो सकता है हमारे जीवन में, ठीक है। ये सारी चीज़ें किसके अंदर आएगी, पेडागोजी इशू से रिलेटेड, ठीक है। और इन्वायरमेंट का क्या महत्व हो सकता है बच्चों को पढ़ाने में, ये किसमें आएगा, इन्वायरमेंट का प्रॉब्लम, हाँ ठीक है। अब आते हैं, देखिए ये चीज़ जो था मैंने बता दिया पेपर 1 के लिए। एक बार मैं यहाँ पेपर 1 के लिए एग्जैक्ट मैं बता देता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। पेपर 1 के लिए आप अगर अप्लाई कर रहे हैं तो सबसे पहले सीडीपी होगा नंबर 1 पर, दूसरे नंबर पर होगा आपका देखिए मैथ मान लीजिए, ठीक। तीसरे पर मान लीजिए आपका मान लेते हैं क्या, ईवीएस मान लेते हैं, ठीक है। चौथा आपका पेपर होगा लैंग्वेज 1 और पांचवा होगा लैंग्वेज 2। ध्यान रखिएगा कुल 5 पेपर हैं, आपको 150 मार्क्स और 150 क्वेश्चन करने हैं। और आवर्स कितने मिलेंगे क्वेश्चन करने के लिए, 2.5 घंटे आपको मिलेंगे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। हालांकि आपको मैं बता दूं कि आपके पेपर आप ऑफलाइन होंगे, अब वो गया क्योंकि अब से 2023 से आपके पेपर ऑफलाइन किए जा रहे हैं, ठीक है, ओ एम आर बेस्ड पर। चलिए ये था पेपर 1। इसी तरह कुछ पैटर्न्स पी टू का भी सेम, यानी पेपर 2, यानी अगर आप पेपर 2 भी भर रहे हैं, देखिए अब पेपर 2 की मैं बात करूं, सबसे पहले जान जाइए कि पेपर 2 वही लोग भर सकते हैं जो लोग बीएड किए हैं, क्योंकि ये कक्षा छः से लेकर आठ तक के पढ़ाने वाले बच्चों के लिए, ठीक है। अब इसमें भी सेम पाँच सब्जेक्ट, अब बताया ना मैंने पाँच। अब क्या क्या है सब्जेक्ट, इसमें क्या क्या है, कुछ चेंजेस हैं जो आपको समझ में आ जाएगा। सीडीपी तो तीस नंबर की रहेगी रहेगी, जिसमें पंद्रह क्वेश्चन रहेंगे कंटेंट वाइज, पंद्रह और उसके बाद रहेंगे पेडोगॉजी, ठीक है। इसमें भी सेम चीज़ें वही है, सिलेबस ऑलमोस्ट सेम ही है सब कुछ, ठीक है, याद रखिएगा। जो सीडीपी का सिलेबस ऑलमोस्ट सेम है और ये सब देखने को मिलेगा आपको। Distinction between assessment for learning, मतलब जो सीखने का आकलन करना हुआ, ठीक है, मूल्यांकन करना सीखने का, ये सब चीज़ें आएंगी। पाँच नंबर के कॉन्सेप्ट आएंगे, उसके बाद दस नंबर के क्वेश्चन आएंगे, ऐसे करके क्वेश्चन आएंगे। अब इसी तरह लैंग्वेज पेपर होगा, ठीक है। लैंग्वेज में आप ले सकते हैं हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, कुछ भी ले सकते हैं। लैंग्वेज टू में भी आप कुछ ले सकते हैं, चाहे लैंग्वेज वन हो चाहे टू हो, दोनों में एक ही चीज़ मैं बता देता हूँ आपको। चाहे लैंग्वेज वन लीजिए चाहे टू लीजिए, पंद्रह नंबर की आपकी पेडोगोजी होगी, पंद्रह नंबर का आपका कंटेंट होगा, ठीक है, याद रखिएगा। अब आगे हम बढ़ते हैं ध्यान से। अब देखिए सिलेबस में चेंज क्या है, माला ये चीज़ तो सही है कि सीडीपी पूछेगी पूछेगी, चाहे पेपर वन हो चाहे पेपर टू हो, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या है, लैंग्वेज वन, लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू, पहला सब्जेक्ट, दूसरा सब्जेक्ट, तीसरा, तीन चीज़ें आपके पास सेम है, ये चीज़ मान के चलिएगा, ठीक है। अब ये चीज़ें तो आप मान के चलिए ये चीज़ें सेम है। अब अगला जो चेंज आता है चौथे में, वो मैं बताता हूँ। देखिए बहुत बच्चे ऐसे हैं जो साइंस साइड से हैं, जिसका बीएससी साइंस से, साइंस से होगा, तो उसमें मैथ भी आ जाएगा, मैथ भी आएगा और मैथमेटिक्स और साइंस। अगर मैं बात करूँ मैथमेटिक्स और साइंस की, तो आपके साठ क्वेश्चन आएंगे, जिसमें से तीस, अगर मैं मैथ की मैं बात करूँ तो मैथ के तीस क्वेश्चन होंगे। इस तीस क्वेश्चन में बीस क्वेश्चन जो मैथ के होंगे, ध्यान दीजिएगा, मैथ के जो तीस क्वेश्चन होंगे उसमें बीस क्वेश्चन जो होंगे आपके कंटेंट से होंगे। किससे होंगे? कंटेंट से। और बाकी जो दस क्वेश्चन होंगे वो आपकी पेडागॉजी होगा, ठीक है, याद रखिएगा। अब जैसे ये नो नंबर के बारे में क्या जानते हैं, नंबर के साथ कैसे अलजेब्रा भी आ जाएगा, रेशियो प्रोपोर्शन पूछेगा, और जियोमेट्री में टू डी आ जाएगा, थ्री डी आ जाएगा, मेंसुरेशन आ जाएगा, डेटा हैंडलिंग आ जाएगा, ठीक है। अब पेडागोजी इशू में पूछ लेगा कि लैंग्वेज ऑफ मैथमेटिक्स, जो जो गणित का विषय, जो विषय है, लैंग्वेज है, भाषा है, वो क्या है, इसके बारे में आप कैसे मूल्यांकन करेंगे, टीचिंग प्रॉब्लम में कैसे सॉल्व करेंगे, मैथ की समस्या, ये चीज़ें आ जाएंगी। अब आगे हम बात करते हैं साइंस के बारे में। साइंस में भी आपका तीस क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें से बीस क्वेश्चन आपके कंटेंट के होंगे, बाकी जो दस क्वेश्चन होंगे आपके पेडोगोजी होगी। अब साइंस में क्या सिलेबस है, जैसे फूड के बारे में पूछा जाएगा, स्वच्छ भोजन के बारे में पूछा जाएगा, जो चीज़ें रोज़ यूज होती है भोजन के बारे में, उससे होने वाली बीमारियां क्या है, आपका भोजन पचता कैसे है, ठीक है। ये चीज़ें पहले क्या था आपको मैं बता दूं, दो हज़ार तेईस से पहले पेपर बहुत आराम से आता था, ऊपरी ऊपरी लेवल से पूछता था। लेकिन अब क्या है, इस बार का पेपर अगर देखेंगे, और जुलाई का जो अगस्त में पेपर हुआ था सीटेट दो हज़ार तेईस का, इसमें जो लेवल है थोड़ा डीप पूछा है, तो आपको पढ़ने का तरीका भी बदलना होगा, वो भी मैं बताऊंगा आपके साथ, ठीक है। अब जैसे मूविंग ऑब्जेक्ट मैग्नेट क्या है, नेचुरल फिनोमिना क्या है, ये सब चीज़ें हो गई, ठीक है।
अब मान लेते हैं कोई बंदा ऐसा है जो साइंस साइड से नहीं है, मान लें उसका ग्रेजुएशन हुआ है हिस्ट्री, जियोग्राफी, पॉलिटी, तो एसएसटी बोलते हैं, सोशल सोशल स्टडीज़ या सोशल साइंस। इसमें से आपको मैं बता दूं 60 नंबर के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, 60 नंबर के 60 क्वेश्चन होंगे। इसमें भी क्या है कॉन्सेप्ट आपको मैं बता दूं, अगर आप हिस्ट्री लेते हैं तो 40 क्वेश्चन आपके हिस्ट्री से होंगे, बाकी 20 आपके पेडोगोजी हो जाएगी। अब हिस्ट्री में कुछ भी हो सकता है, पहले पूरी हिस्ट्री आ जाएगी, मतलब कि जैसे सल्तनत दिल्ली, दिल्ली सरकार के बारे, दिल्ली गवर्नमेंट के, दिल्ली सल्तनत, उसके बारे में पूछा जाएगा, उस उस समय होने वाले जो विकास के कार्य क्या थे, उस समय मुद्रा क्या थे, उस समय के लेखक कौन थे, उस समय की इतिहासकार थे कौन थे, ये सब चीज़ें जो है हिस्ट्री का पर्पज़ है। जैसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, इसके बारे में ये सब। अब अगर जियोग्राफी आ गया, उसके बाद जियोग्राफी आ गया, सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ हो गया, इसमें से कुछ भी है। और ये देखिए मेन मुद्दा क्या है, पेडोगोजी। पेडोगोजी मैंने क्या बोला, 40 नंबर आपके देखिए अगर सोशल साइंस है, एसएसटी में आते हैं, सोशल साइंस है, सोशल ठीक है स्टडीज़ में, तो 40 नंबर आपके कंटेंट से होंगे, बाकी 20 जो 20 क्वेश्चन होंगे 20 नंबर के, वो आपके पेडोगोजी होंगे, ठीक। अब एक चीज़ मैं और चीज़ बता दूं कि आपका जो सिलेबस होगा वो किसके इर्द गिर्द है। कक्षा 1 से 5, अगर कक्षा 1 से 8 तक मैं बात करूं तो एन सी ई आर टी को ही ये फॉलो करते हैं, ठीक है। आपका सिलेबस एन सी ई आर टी के बुक को ही फॉलो करती है, ध्यान रखिएगा। और टेक्स्ट बुक अब मैं बताने वाला हूँ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ जो नोट आप करके समझ जाइएगा। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, सीटेट हर साल होता है और दो हज़ार दो हज़ार तेईस से दो बार होगा साल भर में। और एक चीज़ मैं बता दूँ, इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है। आपका समय कितना है, ढाई घंटे में पेपर करने होते हैं, आपका पेपर ऑफलाइन है, ठीक है। तो अब आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे, आपका पेपर ऑफलाइन नहीं देना है। और एक चीज़ और मैं बता दूं आपके पढ़ने के लिए, आप देखिए, और एग्ज़ाम अगर आप क्रैक करना चाहते हैं तो अभी से लग जाइए, आपके पास समय नहीं है। तो एग्ज़ाम क्रैक करने के लिए कुछ चीज़ें मैं बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको करना क्या है, देखिए सीटेट अगर आप क्वालिफाई करना चाहते हैं 2023 दिसंबर वाला, तो आपको सबसे पहले आपके पास क्या होना चाहिए, सिलेबस होना चाहिए, ठीक है। सिलेबस ऑलरेडी मैं बता दिया हूँ, इसका लिंक मैं टेलीग्राम पर, ये पीडीएफ मैं टेलीग्राम पर अपलोड कर दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके रख लीजिएगा, ठीक है। अब दूसरी चीज़, आपके पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर होने चाहिए, 2023 के मिल जाएँ, कौन से जून वाले, ये अगस्त वाले पेपर जो है वो ले लीजिए, फिर 2022 के और 2021 के। ये पेपर आपको मिलेंगे कहाँ वो भी मैं बता दूं, आप सीटेट के साइट पर चले जाएंगे, उनके साइट पर ही ये पेपर अवेलेबल होंगे, और आप कहेंगे तो मैं पेपर आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। और बाकी जो आपकी क्लासेस है स्टार्ट हो चुकी है, तो आप फटाफट देखिए कैसे तैयारी करना है और स्टार्ट कर दीजिए। और कोई डाउट्स हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए। और कोई डाउट्स हो तो बेझिझक आप पूछ सकते हैं कमेंट्स में, ठीक है। कमेंट सेक्शन आप सभी के लिए ओपन है, आपको जो डाउट्स हो कैसे करना है वो पूछ सकते हैं। हाँ, हालांकि एक डाउट बहुत कॉमन है बच्चों का, बहुत बच्चे ऐसे हैं कि देखिए हर बच्चों के पास पैसे नहीं होते कि बाहर जाके तैयारी कर सके, ठीक है। तो मैं बता रहा हूँ आप घर बैठे भी तैयारी कर सकते हैं, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। केवल आपको जो बेसिक चीज़ें हैं आपके पास।
आपके पास मोबाइल फ़ोन कुछ भी हो, इंटरनेट हो, जिसके माध्यम से आप पूरी चीज़ पढ़ सकते हैं। हालांकि आपको टेस्ट ज़रूर देना है, टेस्ट से आप वैल्यूएशन कर पाएंगे कि आपका जो दे रहे हैं उस पर फीडबैक क्या रहा है। जैसे आप टेस्ट लेना चाहें कोई भी ले सकते हैं, जैसे इस समय आप ले सकते हैं कोई भी टेस्ट। जैसे मैं एग्जांपल लेता हूँ, टेस्ट बुक की मैं बात करूँ, ठीक है, टेस्ट बुक आप ले सकते हैं। इसका अगर कहेंगे तो मैं लिंक दे दूंगा जिसके माध्यम से आपको कुछ ऑफ मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप चाहिए तो मैं दे दूंगा, आप कमेंट्स करेंगे तो, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, आपको टेस्ट देना है, उस टेस्ट के बेसिस पर ही आप एग्ज़ाम क्वालिफाई कर सकते हैं। हालांकि एक चीज़ मैं बता दूं, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर ही लगा लेते हैं चार साल पाँच साल के ना, तो आप समझ जाइए कि दो हज़ार बाईस के जितने भी पेपर हुए थे प्लस दो हज़ार तेईस के जो पेपर हुए इतने ही लगा लेंगे, उसके बाद भी आप आराम से नाइन्टी प्लस मार्क्स ला देंगे। एक चीज़ और मैं बताना भूल गया आपको कि देखिए सीटेट में आपको जो स्कोर लाना है वो आपको 90 लाना है, चाहे आप जनरल हो चाहे ओबीसी हो चाहे कुछ भी हो। क्योंकि बच्चे यही कहेंगे सर मैं यूपी से हूँ तो मैं बयासी ला दूंगा, सर मैं एस सी एस टी हूँ, ओबीसी हूँ, बयासी में हूँ, बयासी ही है। तो देखिए बयासी है ठीक है, लेकिन जब अदर स्टेट में अप्लाई करने जाएंगे तो नाइन्टी प्लस मांगता है ना, तो वहाँ बच्चे मार खाते हैं। बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जिनके बयासी थे, बहुत खुश हो गए, फिर दोबारा उन्होंने भरा नहीं। तो यही दिक्कत है। आप कोशिश करिए कि आपके नाइन्टी प्लस मार्क्स आएँ, इसलिए कि आप यूपी की वैकेंसी में तो यूपी में सेफ रहेंगे अपने स्टेट में, लेकिन अदर स्टेट में आप जनरल में ही काउंट होते हैं, आप चाहे किसी भी कैटेगरी में हो, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you so much.